नमस्कार, मैं अंजना और आप देख रहे हैं the khabardar news. आइए एक नजर डालते हैं एमपी की छोटी बड़ी खबरों पर। मालवा निमाड़ में बागियों की परफॉर्मेंस पर नजर, जीतने पर कोई सरकार के साथ जाएगा तो किसी ने कहा जनता जो कहेगी वो करेंगे। मालवा निमाड़ की 12 से अधिक प्रमुख विधानसभा सीटों पर बागियों के उतरने से मुकाबला त्रिकोणीय रहा। इसमें इंदौर जिले को भी दो सीट महू और देपालपुर शामिल हैं। बागियों के कारण यह अनुमान लगाना मुश्किल हो गया है कि सीट बीजेपी और कांग्रेस में से कौन जीतेगा, क्योंकि बागी दोनों ही पार्टियों के जीत के समीकरण बिगाड़ने के साथ ही खुद सीट निकालने का दावा भी कर रहे हैं। भोपाल में मंत्री के बंगले पर कर्मचारी ने किया सुसाइड, पुलिस बोली शराब पीने का आदी था, नशे में उठाया कदम। भोपाल में कैबिनेट मंत्री ओम प्रकाश सकलेचा के बंगले पर उनके एक कर्मचारी ने सुसाइड कर लिया। देखरेख का काम करने वाले उमेश रजक उम्र अट्ठावन वर्षीय को जहरीला पदार्थ खाने के बाद जेपी अस्पताल ले जाया गया, वहां से हमीदिया रेफर कर दिया गया। उपचार के दौरान उनकी मौत हो गई। सोमवार को पोस्टमार्टम के बाद शव परिजनों के सुपुर्द कर दिया गया। ग्वालियर में दिन दहाड़े छात्रा का अपहरण, पेट्रोल पंप से बाइक सवार युवक उठाकर ले गए, किसी ने नहीं की मदद। ग्वालियर में सोमवार को दिन दहाड़े छात्रा का अपहरण कर लिया गया। बाइक पर आए दो नकाबपोश बदमाश 19 साल की छात्रा को जबरन उठाकर ले गए। घटना एक पेट्रोल पंप पर हुई, जो वहां लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। लड़की भिंड के लाहार से अपने परिजन साथ ग्वालियर आई थी। दो महिला सहित पांच लोगों ने मिलकर कर दी हत्या। चंडी मेला से लौटने के दौरान युवक का हुआ था विवाद, चार गिरफ्तार। जबलपुर के पनागर क्षेत्र अंतर्गत बीती रात कसही ग्राम में उस वक्त हड़कंप मच गया जब दो महिला सहित पांच लोगों ने 19 वर्षीय युवक की चाकू गोदकर हत्या कर दी। जहां युवक को अस्पताल ले जाया गया, लेकिन युवक ने इलाज के दौरान दम तोड़ दिया। पुलिस ने युवक के शव का आज पीएम करवाकर परिजनों को सौंप दिया है। वहीं अभी तक पुलिस ने चार आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि मुख्य आरोपी जीतू भूमिया फरार है। महाकाल में पांच लाख से अधिक के आभूषण दान। पुणे के भक्त ने सात किलो एक सौ बयासी ग्राम चांदी के आभूषण दान किए। श्री महाकालेश्वर मंदिर में आने वाले भक्त भगवान महाकाल के चरणों में श्रद्धा अनुसार सामग्री दान करते हैं। सोमवार को महाराष्ट्र के एक भक्त ने भगवान महाकाल के लिए चांदी के आभूषण अर्पित किए हैं। आभूषण में लगी चांदी का कुल वजन सात किलो एक सौ बयासी ग्राम है। इसकी कीमत आज के भाव अनुसार करीब पांच लाख से अधिक बताई गई है। विधायक बोले काफिले की कार पर तीन फायर किए, जान बचाकर भागे थाने। बोले लाठी फरसों से लैस थे, पीछे बाइक दौड़ाई। भरतपुर में नदबई विधायक जोगिंदर अवाना के काफिले पर हमला हो गया। विधायक पर सेवर थाना इलाके में सोमवार सुबह हमला हुआ। सेवर थाने पहुंचकर विधायक ने काफिले की कार में तोड़फोड़ करने, तीन फायर करने और कार के पीछे बाइकें दौड़ाने की शिकायत दर्ज कराई। उन्होंने सेवर के पूर्व प्रधान पर हमला कराने का आरोप लगाया, हालांकि नाम नहीं बताया।
खड़गे बोले, ढोंगी लोगों के झांसे में मत आओ। कहा, कांग्रेस में जान देने और बीजेपी में जान लेने वाले लोग मोदी को बताया झूठों का सरदार। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने अनूपगढ़ में पार्टी प्रत्याशी शिमला नायक के समर्थन में जनसभा को संबोधित किया। खड़गे ने प्रधानमंत्री के पुराने वादों को लेकर निशाना साधा। खड़गे ने कहा, प्रधानमंत्री आजकल राजस्थान में चुनावी सभाएं कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने पुरानी बातों को दोहराना छोड़ दिया। सिवनी में ट्रक ने बाइक को टक्कर मारी, दो भाइयों समेत तीन लोगों की मौत। सिवनी जिले के छपारा थाना क्षेत्र में ट्रक ने बाइक सवार को टक्कर मार दी। हादसे में बाइक सवार तीन लोगों की मौत हो गई। मरने वालों में दो सगे भाई थे। हादसा सोमवार दोपहर करीब दो बजे स्टेट हाईवे चवालीस पर हुआ। मृतक संतलाल धुर्वे उम्र चालीस वर्षीय, पिता किशोरी लाल धुर्वे, लक्ष्मण धुर्वे उम्र पैंतीस वर्षीय, पिता किशोरी लाल धुर्वे, दोनों निवासी ग्राम पांचरा थाना लखनवाड़ा और सीताराम उम्र पचास वर्षीय, पिता मोले उइके निवासी ग्राम छपारा खुर्द है। छियालीस दिन के वर्ल्ड कप में पैंतालीस दिन भारत के फाइनल भले ही हारे, बैटिंग में विराट रोहित टॉप पर, शमी ने सबसे ज्यादा विकेट लिए। भारत भले ही वनडे वर्ल्ड कप के फाइनल में ऑस्ट्रेलिया से हार गया, लेकिन छियालीस दिन चले इस टूर्नामेंट में पैंतालीस दिन चैंपियन रहा। कुल ग्यारह मैच खेले, इनमें से दस मैच जीतने वाली टीम इंडिया इकलौती टीम है। इस वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा रन बनाने के मामले में भारत के विराट कोहली टॉप पर और रोहित शर्मा दूसरे नंबर पर रहे। विराट ने सात सौ पैंसठ और रोहित ने पांच सौ सत्तानवे रन बनाए। शमी ने सबसे ज्यादा चौबीस विकेट लिए। इंदौर के स्टार्टअप का नया अन्वेषण, नवरक्षक वर्ल्ड का पहला ऐसा एआई इनेबल ड्रोन जो पानी में डूबते लोगों को बचाएगा। इंदौर के स्टार्टअप ने एक ऐसा ड्रोन तैयार किया है जो पानी में डूबते हुए पर्यटकों को न केवल डिटेक्ट करेगा बल्कि उनकी जान भी बचाएगा। इसका उपयोग गोवा के सभी बावन बीच, ऊपर के घाटों, उत्तराखंड और इंडियन नेवी में किया जा सकेगा। मध्य प्रदेश में भी अब चुनाव के बाद नई सरकार बनने के बाद चर्चा की जाएगी और इसका प्रेजेंटेशन दिया जाएगा। प्रदेश में भी इसका उपयोग हनुमंतिया सहित सभी बड़ी नदियों, तालाबों में आसानी से किया जा सकेगा। अब तक के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं कुछ ऐसी ही बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए the khabardar news.